तो दोस्तों E C S Republic T ten जो मैच मैं कवर करने के लिए, ये मुकाबला काफ़ी बेहतर हो सकता है। BCC VS PCC के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, लास्ट सीजन इन्होंने काफ़ी मुकाबले खेले थे, उस पर हम लोग नज़र डालेंगे। और तीन सबसे बेस्ट कैप्टन एंड वाइस के भी ऑप्शन है जो ऑलराउंडर सेक्शन पे दिया हुआ है। इनके अलावा रिपब्लिक जो अभी टी ट्वेंटी मुकाबला भी खेली, ये इंटरनेशनल खेल चुके हैं, तो वहाँ पर भी स्कोर कार्ड देखेंगे और वहाँ पर भी प्लेयर ने काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन किया। इनके अलावा रिसेंट जो ई सी एस टी टेन हुआ वो पूरे के पूरे सीरीज हम लोगों के लिए काफ़ी बेहतर गया था, साथ में जी एल भी हम लोगों ने विन किया था आसानी से सारे मेंबर ने। तो आशा करते हैं यार टी टेन मुकाबला भी पिछले सीरीज की तरह अच्छा जाए। इनके अलावा दोस्तों आईपीएल का फाइनल मुकाबला जो खेला गया, जिस तरह से हम लोगों ने जीएल पे मेहनत किया था वो जीएल पे बेहतर रैंक तो नहीं आया। एक टीम तो जीएल पे ज़्यादा बेहतर कुछ नहीं कर पाए, जो रिफंड लगाए वो आया। इनके अलावा एक टीम जीएल से बाहर गया। और देखा जाए एसएल काफ़ी बढ़िया गया, एसएल में सभी लोगों ने प्रॉफिट किया, यहाँ पर देख सकते हैं तीस में पच्चीस विन हो गया तो आप प्रॉफिट ही मान सकते हो। पचास में मैंने यहाँ पर चवालीस विन किया, इनके अलावा तेईस में अठारह, तो एसएल काफ़ी बढ़िया गया। लगातार तीन आईपीएल मैच मैंने लास्ट का कवर किया, तीनों ज़बरदस्त गया। सेकेंड वाले मैच में तो जीएल भी आया था, सारे लोगों का बेहतर रैंक। तो दोस्तों इस टी टेन मुकाबले खेल रहे हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना काफ़ी ज़रूरी है। ज्वाइन करना किस प्रकार, जैसे कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते हो, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। जैसे इस डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर क्लिक करूँगा, नीचे आप देख सकते हो Teligram channel link यहाँ पर लिखा हुआ नजर आएगा। इस ब्लू वाले पे क्लिक करना, सीधे हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर रहेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। जो फाइनल टीम आपको मिलेगा, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ उस टीम से आपको भी खेलने का मौका मिलेगा। इनके अलावा बहुत सारे ऐसे फायदे होंगे जो आपको आगे भी फैंटेसी में काम आने वाले हैं। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल इस प्रकार से आपको दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, तो आपको उन फेक चैनल से बच के रहना है, ओरिजिनल चैनल पे ज्वाइन होना है, फ्री में आपको टीम दिया जाता है। तो दोस्तों दोनों टीमों के लास्ट सीजन का स्कोर कार्ड पे यहाँ पर नजर डालते हैं। देखो कुछ प्लेयर जो है एक सीरीज हुआ था तो अलग टीम से भी खेले थे, लेकिन सारे के सारे प्लेयर इसी सीरीज के हिस्सा है। जैसे यहाँ पर एस रामा कृष्णन की बात किया, ये दूसरे टीम से खेल रहे हैं, इनके टीम में यहाँ पर एच हामिद है, जो कि एस रामा कृष्णन की जगह एच हामिद यहाँ पर ओपन करते हुए नजर आएंगे, जो कि नेशनल टीम से भी खेलते हैं। ए अशोकन की बात किया, अभी जो नेशनल टीम पे हुआ तो वहाँ पर ये काफ़ी नीचे बल्लेबाजी के लिए आ रहे थे, हालांकि गेंदबाजी कर रहे थे, लेकिन टी टेन में अक्सर हर सीजन 2021 2022 दोनों का स्कोर कार्ड देखोगे तो ये ओपन आते हैं, साथ में आपको गेंदबाजी करके देंगे। इनके टीम में सबसे अनुभवी सबसे खतरनाक बल्लेबाज देखा जाए तो एस विक्रमा सेखरा आपको नजर आएंगे, जो काफ़ी हार्ड हिटिंग खेलता है। अभी नेशनल में जो हुआ था उसमें भी इन्होंने हार्ड हिटिंग खेला, साथ में स्पिन गजब की गेंदबाजी करके आपको विकेटें भी निकाल के देंगे और काफ़ी बढ़िया खेलते हैं। के मेंडोन की बात किया, पार्ट टाइम गेंदबाजी के लिए जाना जाता है, अक्सर ये बल्लेबाजी करते हैं। अब यहाँ पर देखोगे एस मधुरंगा की बात किया, काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, ऐसे गेंदबाज को आप ड्रॉप नहीं कर सकते हो। एस विक्रमा शेखरा यहाँ पर दो ओवर में छह रन देकर एक विकेट ले गए। एल सेल्वन का देखोगे सिलेक्शन काफ़ी कम है, इस पर थोड़ा सा नज़र डालना है, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, क्योंकि सारे देखो रिपब्लिक के नेशनल टीम से बिलोंग करते हैं तो सारे के सारे प्लेयर बढ़िया है। और ये टी टेन मुकाबला जो बाकी टी टेन मुकाबला से अलग होगा, एक बढ़िया मुकाबला होगा, क्योंकि सारे प्लेयर थोड़े से अनुभवी है, केज भी ज़्यादा ड्रॉप नहीं होंगे और एक कड़क मुकाबला होते हुए नजर आएगा। ये अशोकन दो ओवर में पंद्रह रन देकर एक विकेट, के मेहता यहाँ पर दो ओवर में आठ रन देकर दो विकेट। बहुत सारे ऐसे ऐसे प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है, क्योंकि सारे के सारे प्लेयर तो बेहतर है, तो किन्हीं ने उनको पिक किया, किन्हीं ने इनको पिक किया, तो हम लोग एक बेहतर टीम बनाने का तो प्रयास करेंगे। एस रामकृष्णन अड़तीस रन, वो तो नहीं है। ए अशोकन ने तेरह, यहाँ पर देख सकते हो। एस विक्रमा शेखरा के बारे में मैंने कहा, यहाँ पर उनतीस गेंदों पे बिरासी रन, आप सोच सकते हो, आठ छक्के थोड़े बड़े एज के है, मोटे तगड़े और काफ़ी बढ़िया ये खेल लेते हैं। गेंदबाजी देखोगे यहाँ पर एस पटेल ने तीन विकेटें ले गए, इनके अलावा के मेहता को एक विकेट, किन्हीं को कोई विकेटें नहीं मिला। तो यहाँ पर मैं थोड़े से जल्दबाजी में आपको स्कोर कार्ड दिखाता हूँ। अगर यदि पीसीके की टीम अगर यदि विन करती है तो ए अशोकन और एस विक्रमा शेखरा को कैप्टन वाइस दे सकते हो, दोनों के ऊपर डिपेंड करता है मैच। लेकिन एक बड़ा नाम आपको नजर आएगा दूसरे टीम में एस डीवीजी का, जो एक युवा है और लगातार बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं, साथ में गेंदबाजी भी करते हैं। नेशनल टीम से तो कम ही गेंदबाजी करते हैं, लेकिन ऐसे टी टेन में काफ़ी ज़्यादा गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। एस पटेल यहाँ पर तीन विकेटें लगे, ए सीतर, इनके अलावा क्रोचर की और युडगाला की बात करें, तीनों ने एक एक विकेटें ले गए और विक्रमा शेखरा ने भी एक ही ओवर डाला, एक विकेटें ले गए। तो अक्सर होता है टी टेन में बहुत सारे गेंदबाजी ऑप्शन होते हैं और सारे को यूज कर लिया जाता है। इन यहाँ पर देख सकते हो एच हामिद ओपन आए, मैं जो कहा था एच हामिद आएगा ओपन, यहाँ पर दस रन की पारी, ये नेशनल टीम से भी खेल चुके हैं। ए अशोकन, एस विक्रमा शेखरा, तीनों को आपको बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना चाहिए, तीनों को तो पिक करना चाहिए। गेंदबाजी में एस मधुरंगा को पिक करना चाहिए, इनके अलावे एस पटेल को भी आपको पिक कर लेना चाहिए। तो काफ़ी बढ़िया ऑप्शन यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया, यहाँ पर ओपन से ही मैच को फिनिश कर दिया गया था। इनके अलावा यहाँ पर एस पटेल दो विकेटें लगे, के मेहता दो विकेटें लगे, ए सीतर ने यहाँ पर दो विकेटें लगे, एक ही ओवर डाले और ये रहा था इनका बल्लेबाजी, ये रहा था इनका गेंदबाजी, जो कि ए सीतर तीन विकेटें लगे। तो सबसे बड़ी बात है कि सारे गेंदबाज सारे बल्लेबाज तो बेहतर है, लेकिन कौन से टीम कौन से प्लेयर खेलते हैं कौन सा प्लेयर नहीं, वो सबसे बड़ी बात होगी। और लास्ट में जो बैटिंग ऑर्डर होता है वो तो कमाल की बात होती है। तो दोस्तों दूसरे टीम का यहाँ पर स्कोर कार्ड देखोगे तो एन नाबिल यहाँ पर बाईस रन, इनके अलावा देखो एस मुख्तर भी आपका Dream11 का हिस्सा नहीं है, जेड महमूद आपको मिल जाएगा, जे इकबाल मिल जाएगा। देखो कुछ प्लेयर जो है अलग टीम का है तो मैं उनके बारे में अभी मैं पिक करूंगा, जैसे आर तोमर हो गया, एस डीवीजी हो गया, नेशनल टीम से खेलता है और कमाल का रिकॉर्ड है, तो उनके ऊपर भी मैं बात करूंगा। जे इकबाल काफ़ी बेहतर ऑप्शन हो जाएंगे, दो ओवर की गेंदबाजी करते हैं, साथ में कई बार ओपन भी किया है।
एस ककरिया की बात किया, दो ओवर में पंद्रह रन देकर दो विकेट। ए वकार यहाँ पर काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, आर बिस्ट भी आपको अच्छा खासा गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे और अनुभवी है। डब्लू खान एक ओवर में सात रन दिए। इनके अलावा यहाँ पर ये रहा था इनका स्कोर कार्ड। ए वकार को यहाँ पर थोड़ा ऊपर भेजा गया। अगर यदि बैटिंग लाइनअप में पता चले ए वकार ऊपर आ रहे हैं तो आप अलग टीम पे कैप्टन वाइस भी दे सकते हो, लेकिन वैसे कैप्टन वाइस के लिए तीन बड़े ऑप्शन तो आपको नजर आएंगे जो मैं भी बात करूंगा। तो ये है स्कोर कार्ड। अब चलिए हम लोग वहाँ पर बात करते हैं प्लेयर पे, तो वहाँ पर ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि बीसीसी के टीम में कुछ अलग टीम के प्लेयर खेल रहे हैं जिनको आप जानते हो, हर सीजन हम लोगों ने खेला है, तो परेशानी नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन तो हम लोग देखेंगे, इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। इनके अलावा फ्री में टी शर्ट की बात हो या फिर डिस्काउंट की बात हो, इन सभी का भी आपको फ़ायदा मिल जाता है। तो इस वजह से हमारे चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर एक टीम जो मैं ऑलरेडी बना के रखा हूँ, किस बेसिस पे बनाया हूँ, क्या होने वाला है यहाँ पर देख सकते हो। एच हामिद यहाँ पर काफ़ी बढ़िया, एस ग्रोवर भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। इनके अलावा देखोगे एस गोपाल कृष्णन भी है। तो कौन से खेलते हैं ये बड़ी बात होगी, लेकिन सबसे बेस्ट विकेट कीपर तो एच हामिद है। इनके अलावा एस ग्रोवर भी बेहतर है, क्योंकि एस ग्रोवर कई बार गेंदबाजी भी करते हैं, तो एस ग्रोवर पर आपको खास ध्यान देना चाहिए। इनके अलावा ए राई को यहाँ पर पिक किया, गेंदबाजी से भी आपको योगदान दे सकते हैं। इनके अलावा पी सदा सिवन की बात किया, ये एक बल्लेबाज है लेकिन ये भी गेंदबाजी कर लेते हैं। एम नाबिल ओपन आते हैं अक्सर अपने टीम की तरफ से, तो कौन सा प्लेयर खेलता है ये सबसे बड़ी बात होने वाला है। जेड महमूद इनके टीम से अच्छे ऑप्शन है, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर के मेहता को पिक किया हूँ जो कि एक गेंदबाज है। इनके अलावा के मेंडन को पिक किया, लेकिन इनको मैं यहाँ पर पिक नहीं करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं जो पिक करने वाला हूँ यहाँ पर एम नाबिल को पिक कर सकता हूँ या फिर जेड महमूद को पिक कर सकता हूँ। फिलहाल के लिए यहाँ पर जे इकबाल काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन पिक नहीं कर सकते क्योंकि इनसे भी चार बेहतर ऑलराउंडर हैं। A Ashokan, R Tomar, S Wickramasekara, S D V J, इन चारों में से किन्हीं को भी आपको ड्रॉप नहीं करना चाहिए। अगर यदि आपको लगता है तो आर तोमर को ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन डेथ बॉलर है और नेशनल टीम के काफ़ी बड़ा हिस्सा है, साथ में बल्लेबाजी मिलने पे बल्लेबाजी काफ़ी बढ़िया करते हैं, तो इनका बल्लेबाजी अगर यदि ऊपरी क्रम पे दिखाया जाता है तो आर तोमर को तो आपको बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना चाहिए। तो चार विकेट कीपर पिक करने के बाद भी एस भुइयन के ऊपर थोड़ा सा आपको रिस्क लेना चाहते हो तो पिक कर सकते हो। इनके अलावा एल सेल्वन भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, दो ओवर की गेंदबाजी करते हैं। इनके अलावा पड्डमा राजू अगर यदि खेलते हैं तो ये भी काफ़ी बढ़िया है, जो कि बल्लेबाजी भी अच्छा खासा कर लेते हैं। गेंदबाजी पे ये वकार को यहाँ पर पिक किया, ए सीतर भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन वही वाली बात है कि कौन सा प्लेयर खेलता है। डी पटेल को भी ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो निर्मल कुमार ये भी लास्ट सीजन खेला और अच्छा रिकॉर्ड रहा। इसका करिया का रिकॉर्ड मैंने दिखाया, इनका भी रिकॉर्ड बेहतर है। तो सारे गेंदबाज को तो पिक नहीं कर सकते क्योंकि ऑलरेडी हमने चार ऑलराउंडर पिक कर लिया। एस फराद भी काफ़ी अनुभवी है, ये भी बढ़िया चॉइस है। इनके अलावा डब्लू और रहमान भी बढ़िया चॉइस है, इनका भी रिकॉर्ड शानदार है। लेकिन किनको पिक करोगे? डब्लू खान का मैंने दिखाया, ये भी डेथ ओवर में गेंदबाजी कर रहे हैं तो ये भी बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि कौन सा प्लेयर खेलता है। एस पटेल का भी रिकॉर्ड शानदार है जिनको मैंने पिक किया। एस मधुरंगा डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे, पावर प्ले में एक ओवर गेंदबाजी करेंगे तो ये भी काफ़ी बढ़िया हो जाता है। इनके अलावा ये भी काफ़ी अनुभवी रोहित देश मोइनी की बात किया तो देखो इनका भी रिकॉर्ड लास्ट सीजन और काफ़ी अनुभवी है, नेशनल टीम से भी खेल चुके हैं तो काफ़ी बढ़िया। तो देखो काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, तो काफ़ी बड़े बड़े प्लेयर, थोड़ा सा तो मैं रिस्की मान सकता हूँ। अलग ई सी एस टी टेन जितने भी मुकाबले होते हैं उनसे अलग है और थोड़ा सा मज़ा आएगा, नेशनल की तरह खेला जाएगा। वैसे जो इजी इजी कैच टपका देते लड्डू जैसा कैच, ऐसा नहीं होने वाला। अब देखो कैप्टन वाइस के लिए यहाँ पर ऑप्शन की बात करते हैं। सबसे बढ़िया ऑप्शन एस विक्रमा होना चाहिए, दूसरा एस डबीजी होना चाहिए, तीसरा ए अशोकन होना चाहिए, चौथा आर तोमर होना चाहिए अगर यदि ऊपरी क्रम पे बल्लेबाजी करते हैं तो। एस डबीजी युवा है, काफ़ी बढ़िया ये बल्लेबाजी करते हैं और साथ में गेंदबाजी भी करते हैं, लेकिन नेशनल टीम से अक्सर देखा गया एस डी से ज़्यादा ओवर की गेंदबाजी नहीं कराया गया। और एस विक्रमा सेकरा का लास्ट सीजन, सॉरी मैंने 2020 वाला सीजन देखा था तो ज़्यादा गेंदबाजी नहीं किया था, लेकिन अभी जो नेशनल हुआ था रिपब्लिक का मैच उसमें इस विक्रमा सेकरा ने काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी किया और काफ़ी अच्छा विकेटें भी ले गए। ये अशोकन बल्लेबाजी के लिए काफ़ी नीचे आते हैं नेशनल टीम से, लेकिन टी टेन में ये ओपन आते हैं। तो ये तीन ऑप्शन आपको सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है कैप्टन वॉइस के लिए, चौथा आर तोमर। तो फिलहाल के लिए आप ये टीम सेव करके रख लो, ये टीम फाइनल बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि इसमें बदलाव होंगे, कुछ नए प्लेयर आएंगे और नए प्लेयर का भी रिकॉर्ड शानदार है तो उसको मैं ऐड करूंगा। इनके अलावा बैटिंग लाइनअप के अनुसार भी मैं चेंज करूंगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। सीधा मिलता हूं इस मैच के अपडेट के साथ अपने Telegram channel Domestic Playing11 पे। इन्वेस्ट की बात रही तो वो मैं टेलीग्राम चैनल पे अपडेट करूंगा, उन्हीं के अनुसार आपको इन्वेस्ट कर लेना चाहिए।